Hi everyone, this is Pawan Sharma. जब कल हम Nifty को एनालाइज कर रहे थे तो दो तीन बातों का हमने यहाँ डिस्कस किया था। पहला पॉइंट ये था that 22,000 is acting as a strong support. तो उसने देखिएगा यहीं पर हमने बाय ऑन डिप भी बोला था दैट अगर एक हाई बनाने के बाद में वापस से इस 22,100 से नीचे गिरता है हमारा Nifty, तो हमारे लिए पहला टारगेट होना चाहिए 22,000 का, वहीं से एक बाय ऑन डिप बनेगा और हो सकता है नेक्स्ट जो रन निकलेगा वो 22,125 को ब्रेक कर दे। एक हाई बनाया 186 का, लेकिन जो फाइनल क्लोजिंग रहा ऑफकोर्स वो 22,000 के ऊपर ही रहा, नया लाइफ टाइम हाई बनाया, बट अपने क्रूशियल जो हमारा पुराना लेवल था उससे थोड़ा सा नीचे रहा। ये एक कहीं ना कहीं डाउट छोड़ देता है मार्केट में दैट कल हमारे लिए अगली अपॉर्चुनिटी क्या रहेगी। अब इसको हम कैसे डिस्कस कर सकते हैं, थोड़ा सा अगर आपको यहीं पर ये चेक करना हो that market सच में पॉजिटिव है या थोड़ा सा डाउटफुल माहौल बनेगा, उसके लिए आप जाइएगा ऑप्शन चेन के ऊपर। ऑप्शन चेन को अगर चेक करेंगे यहाँ पर, आ, ये हमारे पास में जो ऑप्शन चेन में यूज कर रहा हूँ, this is for twenty second of Feb, twenty second of Feb में इधर देखिएगा ये 22,000 है, ये 22,100 है। यहाँ पर आउटलुक हमारा है 50 लाख का, इधर हमारे पास 45.95 है, 124% का नया एडिशन हुआ है, मतलब नए यूजर ऐड हो रहे हैं जो चाहते हैं मार्केट और ऊपर जाए। 122,100 के ऊपर की क्लोजिंग आ चुका है, which means हमारे लिए आगे की मार्केट पॉजिटिव रहेगी। ये बात हमने कल भी डिस्कस किया था। ट्वेंटी फोर्थ, ये हमारा जो कमिंग वीकेंड आने वाला है, तब तक मार्केट के थोड़ा सा मैं कहूँगा कि पॉजिटिव होने की उम्मीद है। तो उसी को अगर हम देखेंगे तो अभी हमारे पास और 4 दिन बचे हैं और रेसिस्टेंस डेफिनेटली ये कंसर्न है, that is यहाँ पर देखिएगा नया एडिशन हुआ है एंड that is 44%, लेकिन इधर भी लगातार देखिएगा ये एक अच्छा साइन होता है जब आपको इधर नजर आते हैं चारों तरफ, तो ये एक अच्छा साइन होता है जो आपको बताता है that market में बुलिशनेस बिल्ड हो रही है और उसको अगर कॉम्प्लीमेंट करने के लिए कॉल साइड में आपको रेड या नेगेटिव नजर आए तो ये एक डबल कंफर्मेशन होगी। तो हमारे लिए अब कल का जो दिन है इसके अकॉर्डिंगली बात करें तो फिर से पॉजिटिव निकल के आ रहा है। अब हमें इस तरफ ये देखना है कि हमारा Banknifty, और कल भी हम बात कर रहे हैं सेक्टर रोटेशन की, सेक्टर रोटेशन में पीएसयू, IT और रियलिटी, आज थोड़ा सा इनमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला है अपने हाई से। कल इनमें अगर फर्दर कोई भी फॉल नहीं आया तो डेफिनेटली ये हमारा 22,100 से टारगेट हमारा निकल के आएगा 22,000 का, 22,200 शायद कल क्रॉस करके एक नया लाइफ टाइम हाई भी बनाए और मार्केट का क्लोजिंग भी हमें 22,200 के ऊपर देखने को। तो इसको अगर हम लेवल वाइज समझते हैं तो चलिए वापस चलते हैं चार्ट के ऊपर और थोड़ा सा देखते हैं लेवल के नीचे हमारे पास क्या-क्या अपॉर्चुनिटी है।
हमने पहले चार्ट को 30 मिनट टाइम फ्रेम पर ऑलरेडी डाला हुआ है। एक हमने जो कल लाइन बनाया था, जो हमने डबल टॉप ट्रिपल टॉप के अकॉर्डिंगली बनाया था। और फ्रेंड्स अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार अभी जाके सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा। ऐसा करके आप हमारे चैनल को बहुत सपोर्ट करते हैं। प्लस बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलेगा, नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आता रहेगा। पोर्टफोलियो वाली वीडियो में हमने एक नया एडिशन किया है, ये वाला। आज हमने तीन स्टॉक ऐड किए हैं, उनमें से दो स्टॉक तो एग्जीक्यूट हो गए थे, एक अपर सर्किट में फंस गया था, कल हम उसमें ऐड अपने आप को वापस से इसको बाय कर सकते हैं। और यहाँ पर जो हमने डिस्कस किया that money management का बहुत ख्याल रखना चाहिए, वो जरूर सुनिएगा। और इस वीडियो का आपको ये वाला थंबनेल है, इसको जरूर देखिएगा, क्योंकि काफ़ी लंबे टाइम से हम आपको बता रहे हैं that swing trading में अगर आप आते हैं तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। तो इसका लिंक आपको यहीं मिल जाएगा हमारे चैनल पे, और ये हमारा गोल्डन रूल्स के अंदर जो हमारा प्लेलिस्ट है गोल्डन रूल्स के अंदर आपको मिल जाएगा। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ एक्स्ट्रा लिंक्स भी अवेलेबल हैं, उनको भी जरूर देखिएगा। चलिए वापस आते हैं। ये लेवल हमारे पास में अभी भी इंटैक्ट है, that is twenty two one twenty five. अब यहाँ पर हमारे पास में ये लाइन आ गया, इस तरह से देखेंगे तो ये हमने एक लाइन यहाँ ड्रॉ किया है। So this is coming like this one. ये देखेंगे अगर लोगो कनेक्ट करते हुए जाएंगे तो ये हमारा आएगा, और ये लाइन लगभग हमारे पास में ऊपर की तरफ निकल के आ रहा है twenty two one, I would say अगर हम हाई की बात करें तो ट्वेंटी टू वन सिक्सटी से लेके ट्वेंटी टू वन एटी का ही आपके पास बाय बनेगा। इसके ऊपर Nifty अपने आप को होल्ड कर लेता है तो एक अच्छा सा राइज आपको देखने को मिलेगा। नीचे की तरफ हमारे पास ट्वेंटी टू थाउजेंड का तो काफ़ी अच्छा सपोर्ट है। So I could say that हमारे लिए ये लेवल फिर से बाय ऑन डिप का काम करेगा, जैसे आज किया था। कुछ ऐसा आता है कि मार्केट लगातार नीचे गिरना शुरू करे तो उसके बेसिस पे इस लेवल के आसपास आते ही आप अपनी जो भी पुट पोजीशन होगी जो हम यूज़ करेंगे ट्वेंटी टू ज़ीरो एटी के नीचे, और हमारा पहला टारगेट ट्वेंटी टू थाउजेंड का रहेगा। यहाँ पर हम अपनी पोजीशन को बुक कर लेंगे। फर्दर पुट बाय आपका चलेगा ट्वेंटी वन नाइन फिफ्टी के नीचे, because यहाँ से वापस बाउंस करने के काफ़ी चांस है because of O I data. और ऊपर की तरफ ये लेवल हमारा काम करेगा, that could be anywhere from twenty two one sixty to one eighty. और ऊपर की तरफ के जो टारगेट मुझे नजर आ रहे हैं वो है ट्वेंटी टू, because इसी के आसपास जब आएगा तो ये क्यों बोल रहा हूँ मैं, ये हमारा स्पॉट का प्राइस है, स्पॉट, और जो आपने अभी डेटा चेक किया वो फ्यूचर का प्राइस था, तो फ्यूचर का प्राइस इसी लेवल के आसपास आएगा, इतना ही प्रीमियम चल रहा है। तो ये टेकआउट किया तो समझ जाएगा कि हमारे लिए ट्वेंटी टू थ्री हंड्रेड के टारगेट अपने आप मिल जाएंगे। हंड्रेड पॉइंट इधर, तो इधर टू एट्टी से लेके थ्री हंड्रेड पॉइंट इधर मिलेंगे। तो ये रहेगा हमारा Nifty के लिए। और इस लेवल के नीचे पुट बाय बनेगा जिसमें आपका टारगेट यहाँ क्लोज हो जाएगा फर्स्ट। ये फर्दर ब्रेक करता है तो चाहे तो आप फर्दर पुट बाय और ऐड कर लीजिएगा। नेक्स्ट रहेगा Banknifty. Banknifty में हमने ये चैनल क्रिएट किया है जो सिक्सटीन से लेके सिक्सटीन और नाइनटीन के डे को कवर कर रहा है। हालांकि हल्का फुल्का पॉजिटिव ही है, और इस पॉजिटिविटी को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि ऊपर की तरफ अगर भागता है तो काफ़ी अच्छी आपको मूवमेंट मिलेंगी। यहाँ पर फोर्टी सिक्स सिक्स फिफ्टी, सिक्स फिफ्टी के ऊपर और फोर्टी सिक्स फोर फिफ्टी के नीचे हमारे पास यहाँ पर कॉल बाय बनता है, यहाँ पर पुट बाय बनता है। ये तो हो गया लेवल वाइज। अगर मैं आपको यहीं पर on the basis of option chain दिखाता हूँ तो देखिएगा ऑप्शन चेन में अगर जाएंगे तो यहाँ भी आपको इसी बात का ध्यान रखना पड़ेगा दैट नीचे की तरफ अनवाइंडिंग नजर आ रही है, जो एक अच्छा साइन भी है हमारे लिए। ये देखिएगा ये वाला, ये लगातार अनवाइंडिंग है। सिर्फ हमारे पास 46,500 पे हल्का फुल्का रेसिस्टेंस है, लेकिन अगर दोनों को देखेंगे तो ऑलरेडी इसको ब्रेक किया जा चुका है और हल्का फुल्का रेसिस्टेंस रहेगा तो ये बाउंस बैक करने में बिल्कुल हेजिटेशन नहीं होगी। बट प्रॉब्लम क्या है, पीएसयू बैंक्स। पीएसयू बैंक्स में फिर से हल्का फुल्का अगर आपको सेल देखने को मिला तो शायद Banknifty प्रेशर में रहे, इसीलिए आप पीएसयू बैंक के चार्ट के ऊपर फोकस करेंगे। और definitely I update you on Telegram also, तो उसको ज्वाइन अगर आपने नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा। और यहाँ भी पॉजिटिव ऊपर की तरफ है। कई बार ना ब्रेकआउट से पहले ये छोटे मोटे हर्डल आपको देखने को मिलेंगे। जो बिल्डअप बन रहा है वो ब्रेकआउट का बिल्डअप बन रहा है, और उसको देखते हुए अगर आपको लग रहा है कि यहाँ एग्जॉशन आ रहा है तो सिर्फ पीएसयू बैंक्स की वजह से एग्जॉशन आ सकता है, अदरवाइज यहाँ भी टारगेट आपके लिए देखिएगा उस यहाँ भी अनवाइंडिंग हो रही है, तो अनवाइंडिंग 47 पे क्यों किया जाएगा, हालांकि यहाँ पे बिल्डअप हो रहा है बट अनवाइंडिंग यहाँ पर हो रहा है, इसका मतलब मैक्सिमम लोगों ने यहीं पर कॉल राइटिंग सेल किया था। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर सिक्स फोर्टी सिक्स, सिक्स फिफ्टी को ब्रेक कर देता है तो अच्छा खासा हमें एक पॉजिटिव मूव मिलेगा फॉर Banknifty. और जो हमने लेवल डिस्कस किए थे that was four fifteen, six fifty रहेंगे, या सिक्स हंड्रेड भी कर सकते हैं क्योंकि सिक्स हंड्रेड पे है यहाँ पर सिक्स हंड्रेड और फोर फिफ्टी ये रहेंगे हमारे Banknifty के लिए। नेक्स्ट रहेगा फाइनेंशियल Nifty. फाइनेंशियल Nifty को मैं थोड़ा स्क्वीज करता हूँ तो जो कल हमने एक लाइन ड्रॉ किया था ये रेसिस्टेंस की तरह, और हमने कहा था कि इस रेसिस्टेंस के ऊपर आपको अच्छा सा एक बाय मिलेगा। ब्रेक करने के बाद में काफ़ी अच्छा राइज भी मिला, it went up till all six thirteen का हाई भी बनाया। अगर आप यहाँ देखेंगे तो वापस से उसी जोन में उसने पूरा पूरा करके बाउंस बैक किया। तो ये जो लेवल हमारे पास में है ये एक क्रूशियल लेवल रहेगा और ये इंडिकेट कर रहा है बाय ऑन डिप की तरफ, या जिसको आप बाउंस बैक भी कहते हैं। ऑप्शन चेन में यहाँ भी आपको पॉजिटिव मूवमेंट ही नजर आएगी। अभी अगर हम बात करें लेवल वाइज तो लेवल वाइज आपको ऐसे मिलेगा, आपने ये लेवल्स को कनेक्ट करना है। So you will get twenty five twenty, twenty five twenty की लेवल के नीचे, मैं थोड़ा सा और आपको कहूँ तो 500 के नीचे आपका पुट बाय बनेगा। रीजन बीइंग राउंड नंबर कभी-कभी हमारे लिए काफ़ी हद तक सपोर्ट लेकर आते हैं, अगर वो नीचे की तरफ है और ऊपर की तरफ रेसिस्टेंस लेकर आएंगे तो बेटर है उन, अ, जो हमारे राउंड नंबर्स होते हैं उनको ब्रेक करने के बाद ही आप कोई ट्रेड लें। और नीचे की तरफ अगर ये हो गया हमारे पास में, ऊपर के लेवल में मुझे तो ऐसा लग रहा है कि हम, अ, 2580 के ब्रेक होने के बाद में, वैसे भी सपोर्ट इधर ही है तो बाउंस बैक ऑलरेडी आ चुका होगा, और फ्लैट ओपनिंग के केस में इस लेवल के ऊपर आपका कॉल बाय बनता है। ओआई जो हमने ऑप्शन चेन देखा था यहाँ भी ऑलमोस्ट सेम है, अनवाइंडिंग हो रही है कॉल साइड में और, अ, राइटिंग हो रही है पुट साइड में, यहाँ भी पॉजिटिव मोमेंटम बन रहा है। तो ये रहेगा हमारा फाइनेंशियल stock selection में हमारा पहला पिक है आईसीआईसीआई बैंक। आईसीआईसीआई बैंक ने 1050 के लेवल को कई बार ब्रेक करने की कोशिश करी है सिंस दिसंबर। एक बार उसके ऊपर क्लोजिंग सॉरी ओपनिंग भी हुआ था लेकिन सस्टेन नहीं कर पाया। आज वहीं पर वो स्ट्रगल कर रहा है। हम क्या करेंगे, इसी लेवल पे अपना बाय इनिशिएट करेंगे। तो कोई भी मोमेंटम, कोई भी मूवमेंट 1050 के ऊपर जाता है लेकर इसको और वहां होल्ड कर लेता है तो यहां पर आपका बाय इनिशिएट हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखिएगा, बार बार ये उसी लेवल से बाउंस बैक भी करता है और कई बार, एक बार नहीं तीन चार बार इस लेवल से उसको रेसिस्टेंस में मिला है। उस कंडीशन में क्या हुआ है कि हर बार एक हाई बनाया ये वाला लेवल। सो 1035 के लेवल को ब्रेक करने के बाद में अगर नहीं होल्ड कर पाता आईसीआईसीआई बैंक तो हमारा यहाँ पर सेल निकल के आता है। तो 1050 के ऊपर बाय एंड 1035 के नीचे सेल। बीच में हम कोई ट्रेड नहीं लेंगे, चाहे तो आप सेल ऑन राइज कर सकते हैं 1050 के ऊपर जाने के बाद अगर वापस गिरना शुरू करें, क्योंकि रिस्क कम रहेगा। तो ये रहेगा हमारा आईसीआईसीआई बैंक। नेक्स्ट पिक रहेगा कोल इंडिया। कोल इंडिया में लास्ट वन आवर में काफी अच्छी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला है। जब इस तरह की मोमेंटम आती है तो ये एक्चुअल में प्रॉफिट बुकिंग को इंडिकेट करता है और जो क्लोजिंग रहा है वो हमारे पुराने कुछ सपोर्ट लेवल के आसपास ही रहा है। तो ये जो लेवल निकल के आ रहा है that is coming around 458 से लेके 457। तो ये लेवल अगर ब्रेक करता है हमारा कोल इंडिया तो हमें एक अच्छा सा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगा। उसके बेसिस पे आप यहाँ पर सेल भी कर सकते हैं और आप देखेंगे नीचे की तरफ कुछ नहीं तो आपके पास में 450 से लेके 445 के लेवल में नजर आ रहे हैं। ऊपर की तरफ भागता है तो ये आपके लिए कुछ ऐसे मिलेगा। सो हम क्या करेंगे, 464 से लेके 465 इस लेवल को क्रॉस करने के बाद में हम यहाँ पर बाय इनिशिएट कर सकते हैं फॉर अ टारगेट ऑफ पहला 470, सेकंड टारगेट आपका 475 के आसपास रहेगा। मैक्सिमम स्टॉप लॉस आपका यहाँ पर, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ, वन परसेंट ज़्यादा मत रखिएगा, फोर से लेकर थ्री रुपीज़ का आपका स्टॉप लॉस रहेगा कोल इंडिया के अंदर। नेक्स्ट पिक रहेगा आईजीएल। आईजीएल में देखिएगा एक हाई, उसके बाद फिर लगातार कई बार उसको हिट किया है। इस तरह के जो पैटर्न बनते हैं, ये पैटर्न बेसिकली न्यूट्रल पैटर्न है। यहाँ से बाउंस बैक भी आ सकता है और नीचे की तरफ फॉल भी आ सकता है। जो लगातार यहाँ पर सपोर्ट ले रहा है वो है 438 का। ये लेवल ब्रेक किया तो ये सेल इनिशिएट होगा, क्योंकि ये लेवल कंफर्म हो जाएगा। ब्रेक हो गया, रेसिस्टेंस फेस किया, आप सेल करेंगे। ऊपर की तरफ देखिए, वैसे तो ये लेवल बार बार यहाँ आकर हिट कर रहा है। अगर आपको सिक्योर ट्रेड चाहिए तो ट्रिपल फोर के ऊपर ही जाने के बाद में आपका कॉल यहाँ पर बाय होना चाहिए। कॉल का मतलब आप अपना बाय इनिशिएट कर सकते हैं, नॉट रिकमेंडिंग ऑप्शंस। इसके ऊपर जाने के बाद में आप अपना बाय इनिशिएट कर सकते हैं। इसमें पहला टारगेट ही आपका 450 से लेके 445 तक आपका बनेगा। तो ये रहेगा हमारा आईजीएल। नेक्स्ट पिक रहेगा कैनरा बैंक। पीएसयू बैंक को मैंने जानबूझ के लिया है क्योंकि अगर प्रॉफिट बुकिंग आती है तो काफी अच्छा प्रॉफिट हमें मिलेगा, क्योंकि ऑलरेडी काफी एक्सटेंड कर चुके हैं। कैनरा बैंक ने सेवन्थ को भी इस लेवल को टच किया था हाई बना के, फिर यहाँ पर आया था। तो क्या होता है जब स्टॉक अपने एक सपोर्ट लेवल को क्रॉस करके उसके ऊपर होल्ड करता है तो जनरली वहीं पर आकर दोबारा सपोर्ट लेता है। तो ऐसा होगा तो काफ़ी अच्छी आपको मोमेंटम मिलेगी। उस कंडीशन में 575 से लेके 576 के ऊपर आप बाय इनिशिएट कर सकते हैं और ये ऐसे भी बनेगा, अगर इसको आप इसके ऊपर डालेंगे तो यहाँ जाने के बाद में आपका बाय बनता है। कई बार इन लेवल को टच किया है और वहीं से हर बार फॉल भी किया है, तो 570 के लेवल अगर क्रॉस कर लेता है, 569 भी कर सकते हैं, क्योंकि कई बार क्रूशियल लेवल के जो हमारे राउंड नंबर होते हैं बाउंस बैक आ जाता है। इसके ब्रेक होने के बाद में एक बार रेसिस्टेंस फेस करे तो यहाँ पर आपका सेल बनेगा कैनरा बैंक के अंदर। अभी तो बैन है एफएनओ में, तो आपको सिर्फ इक्विटी अवेलेबल है। तो गाइस ये रहेगी हमारी एनालिसिस फॉर टुमारो। और जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में, until then take care, have a nice day, bye bye.